Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, find, you have to find the value of, you have to find the value of k। आपको क्या क्या गिवन है? गिवन है कि limit x tends to 2 f x it, it exist. तो आपको फंक्शन में पहले ही बता दिया गया कि लिमिट क्या होगा, एग्जिस्ट करेगा। अब एक बात बता, कौन से पॉइंट पर, कौन से पॉइंट पर x का कौन से वैल्यू पे इस फंक्शन का वैल्यू चेंज कर रहा है? 2 पे। X इक्वल्स टू 2 पे अगर आप देखो x इक्वल्स टू 2, x से छोटा नंबर या फिर x से बड़ा नंबर, इस वैल्यू पर फंक्शन का वैल्यू चेंज हो रहा है। तो ये तो डाउट होना चाहिए ना कि लिमिट एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा, लेकिन डाउट नहीं है हम लोगों को। क्यों डाउट नहीं है? क्वेश्चन में पहले ही बोल दिया क्या कि लिमिट में एग्जिस्ट। तो अगर अपने को पता है ये बात, इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है तो। चलो लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे निकालते हैं, x tends to 2 minus f x, यहां पर x tends to 2 plus f x, ये अपने को पता है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि लिमिट एग्जिस्ट करता है। आगे बताओ इसके लिए फंक्शन कौन सा चूज करोगे, x tends to 2 minus left hand limit, ऊपर वाला फंक्शन की नीचे वाला फंक्शन, कौन सा चूज करेंगे बेटा आप बताइए। यस, अच्छा एब्सेंट थे, आप बताइए। ऊपर वाला क्यों चूज करेंगे? ऊपर वाला 2 से। लेफ्ट हैंड का मतलब क्या हुआ, इस बात को याद रखो बाबू, लेफ्ट हैंड का मतलब 2 से छोटा कि 2 से बड़ा? 2 से छोटा। तो 2 से छोटा वाला नंबर मतलब लेस देन 2 का केस है ये, तो लेस देन 2 में कौन सा सेलेक्ट करेंगे, फर्स्ट वाला फंक्शन। तो फंक्शन यहाँ चूज करो, this is four x minus five, ये हो गया सेलेक्ट। यहाँ पे दिया हुआ right hand limit, right hand limit मतलब 2 प्लस, 2 प्लस मतलब 2 से बड़ा नंबर होना चाहिए। तो कौन सा फंक्शन चूज करोगे, सेकेंड वाला, x ग्रेटर देन 2, तो यहाँ पर आपने चूज किया है x minus k। Required condition आपने लिख दिया, अब इसको सब्स्टिट्यूट कर दो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगा के। x का वैल्यू 2 रख देना आपको, तो 4 इंटू टू माइनस फाइव, यहाँ पे भी 2 माइनस के, 3 is equals to 2 minus k, तो k का वैल्यू क्या आ गया, ओ सॉरी, k का वैल्यू will be minus one.
ठीक है, k इधर आएगा और थ्री उधर जाके माइनस वन। देखो सेवनटीन नंबर में यहाँ पे मॉडुलस लग रहा है। ये पहला क्वेश्चन है जो आप लोग मॉडुलस का देखोगे। तो मॉडुलस में आपको ध्यान देना है। मॉडुलस फंक्शन याद है सबको? फंक्शन चैप्टर में लास्ट वाला टॉपिक पढ़े थे modulus, second last modulus function याद है सबको? याद है? चलो ठीक है, मैक्सिमम लोगों को याद है, जिनको नहीं याद है जाके वीडियो देख लेना एक बार। चलो यहाँ पे दिया हुआ है आपको फंक्शन दिया हुआ है मॉडुलस के फॉर्म में। सबसे पहला काम करोगे, ये जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं ना लिमिट में, कंटिन्यूटी भी ऐसा ही है। तो अभी जो लिमिट्स पढ़ रहे हो कंटिन्यूटी भी ऐसा ही टॉपिक है, इसी से थोड़ा सा एक और एडवांस वर्जन है। तो ये क्वेश्चन अगर आपको नहीं आता है तो समझो कंटिन्यूटी भी नहीं आएगा, तो इसलिए आपको इसको ध्यान से देखना है। देखो ध्यान से, फंक्शन आपको दिया हुआ है इस फॉर्मेट में x minus modulus x divided by x, और यहाँ पे है माइनस टू। ये बोला x less than not equals to zero, x equals to zero. सबसे पहले जब मॉडुलस का फंक्शन आता है तो फंक्शन को अच्छा से देखो, और ये फंक्शन की मदद से तुम आंसर नहीं निकाल पाओगे, इसको अभी एक्सपैंड करना पड़ेगा। ठीक है, अभी आगे क्या बोल रहा है, you have to show that limit x tends to zero does not exist. अब देखो कैसे इसको एक्सपैंड करेंगे। इस फंक्शन को आप लिखोगे, यहां पे दिया हुआ बेटा x इक्वल्स टू जीरो पे कितना वैल्यू आ रहा है इसका, फंक्शन का वैल्यू जब x का वैल्यू जीरो होगा तो फंक्शन का वैल्यू कितना है, ये तो फिक्स है, इसमें कोई टेंशन नहीं। सबसे पहले जिसमें कोई टेंशन नहीं उसको लिख दो। माइनस टू आंसर आएगा कब, जब x का वैल्यू क्या होगा, जीरो। उसके ऊपर देखो यहां पे क्या लिखा हुआ है, x is not equals to zero. यहां पे लिखा हुआ है x इक्वल्स टू जीरो। अब एक बात बता, x का वैल्यू जीरो नहीं है मतलब पॉजिटिव नंबर भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो जब आपको बोला जाए कि x not equals to zero तो इसमें दो केस अराइज होगा। पहला, x एक पॉजिटिव नंबर है मतलब x ग्रेटर देन जीरो का केस होना चाहिए, ठीक है, और दूसरा x एक नेगेटिव नंबर है। तो x not equals to zero का मतलब यहाँ पे दो केसेस पॉसिबल हैं। तो अब आपको इन दो केसेस को यहाँ पे अलग अलग लिखना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन किसका है, मॉडुलस का क्वेश्चन है। ठीक है, अगर मॉडुलस का क्वेश्चन नहीं होता तो फिर आपको ये सब करने का झंझट नहीं होता। कुछ क्वेश्चन देखेंगे आगे, कंटिन्यूटी में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। चलो अब इन दोनों केसेस को पहले अलग अलग लिखना है आपको। एक केस है x ग्रेटर देन जीरो, दूसरा केस है x लेस देन जीरो। अब बताना मॉडुलस का काम क्या होता है, पॉजिटिव नंबर को है नेगेटिव को पॉजिटिव करना, पॉजिटिव को एज इट इज छोड़ देना, ठीक है, पॉजिटिव को पॉजिटिव आदमी को नेगेटिव बना देगा।
पॉजिटिव को पॉजिटिव ही रहने देगा, नेगेटिव को पॉजिटिव कर देगा, ठीक है। तो ये वाला केस पे आते हैं, आप लोग आंसर दीजिएगा। ये वाले केस में बताइए, ये नंबर पॉजिटिव नंबर है कि नेगेटिव नंबर है? तो उसमें तो एज इट इज रहना चाहिए, कोई कोई चेंज नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपने लिखा x माइनस, अब ये x में कोई चेंज आएगा नहीं तो x एज इट इज रह जाएगा, divided by x, x minus x क्या आंसर आएगा? जीरो। तो इसका आंसर क्या आ गया? जीरो, ठीक है। इंपॉर्टेंट कहां पर है? ये वाले केस में, इसको ध्यान से देखो, x is less than zero मतलब x पॉजिटिव नंबर है कि नेगेटिव नंबर है? तो नेगेटिव को वो पॉजिटिव बनाता है, कैसे करता है? माइनस मल्टीप्लाई करके। मॉडुलस याद होगा इतना कि नेगेटिव को पॉजिटिव बनाता कैसे वो? माइनस को मल्टीप्लाई करके। तो यहां पर माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा x के आगे, फिर डिवाइडेड बाई x। बोल इसका आंसर क्या आएगा? ऊपर में आ जाएगा टू एक्स, ये माइनस एक्स क्यों लिखे समझ में आ रहा है ना? मॉडुलस जब ओपन होगा तो यहाँ पे माइनस मल्टीप्लाई कर देगा, तो minus minus plus two x divided by x, तो आंसर क्या आएगा? ऊपर में आएगा two x divided by x, तो एक्स एक्स कैंसिल, तो आंसर क्या आएगा? चलो अब आपने इसको एक्सपैंड कर दिया है, एक्सपेंशन लिख दिया आपने, तीनों केसेस आपको दिख गया। अब देख यहाँ पर आप, क्या आपको लगता है जब हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट लेते हैं, left hand limit, limit x tends to zero minus f x, बोलो बेटा लेफ्ट हैंड के केस में फंक्शन का वैल्यू क्या है, देखकर बताओ। जीरो से लेस देन के केस में कौन सा केस है? जीरो से लेस देन वाला, ये वाला मिडिल वाला, इसमें फंक्शन का वैल्यू कितना है? टू, तो यहाँ पे फंक्शन का वैल्यू है टू, तो टू इज अ कांस्टेंट, तो इसका आंसर क्या ही आएगा? टू ही आएगा। ये कांस्टेंट का केस है। आते हैं आर एच एल में, x tends to zero plus, zero plus का मतलब जीरो से बड़ा, बताओ जीरो से बड़ा वाला कौन सा केस है? फर्स्ट वाला केस है, इसमें फंक्शन का वैल्यू कितना है? जीरो, तो ये जीरो तो कांस्टेंट है, तो इसका आंसर क्या ही आएगा? क्या ये दोनों इक्वल है? तो क्या इनका लिमिट एग्जिस्ट करेगा x, x, x tends to zero पे? नहीं करेगा। यही बोला था ना आपको शो करने के लिए, you have to show that limit x tends to zero पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो बस यहां पे लिखो, since L H L is not equals to R H L, limit x tends to zero f x does not exist. चलो अब स्टार्ट करते हैं 10.2, जहां पर आप और ज्यादा मजा लोगे। हम लोगों ने फिर से रिकैप लेते हैं, चार ही तरीका सीखा है लिमिट्स को सॉल्व करने का। पहला डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, दूसरा फैक्टराइजेशन, तीसरा रैशनलाइजेशन, चौथा फॉर्मूला। 10.1 में कितना फॉर्मूला था? सिर्फ एक। आज हम लोग चार और पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये चार को याद रखना थोड़ा टफ होता है, लेकिन उसका तरीका सीखेंगे हम लोग कैसे याद रख सकते हैं। सबसे पहले Limit x tends to zero, formula number two लिखो साथ साथ, limit x tends to zero. चारों के केस में बेटा एक चीज कॉमन है, आगे लिखो, e का power x minus one divided by x, e का power x minus one divided by x, अगर ये कंडीशन है तो इसका आंसर आता है वन। ध्यान क्या देना है, अब देखो ध्यान से, यहां पर जो भी वैल्यू होगा वही वैल्यू बेटा यहां पे भी होना चाहिए। अगर यहां वाले का कोफिशिएंट टू एक्स है तो यहां का भी कोफिशिएंट क्या होना चाहिए, टू एक्स होना चाहिए, और जो कोफिशिएंट इसका है वो इसका भी होना चाहिए। तो ये जो तीनों पॉइंट है ना, तीनों वेरिएबल है, यहाँ का x, यहाँ वाला x और यहाँ वाला x, सब जगह सेम कोफिशिएंट होना चाहिए। अगर यहाँ पे माइनस है तो ऊपर में भी माइनस, तो यहाँ भी माइनस होना चाहिए। पहला चीज ध्यान रखोगे। सेकंड, यहाँ पे कांस्टेंट में सिर्फ और सिर्फ वन होना चाहिए, वन के अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। अगर इस कांस्टेंट के जगह पे टू है, थ्री है, कोई और नंबर है तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। ठीक, मार्क करो इसको। सिमिलरली जो आपने यहां पर e का पावर x किया है, it is an exponent, e exponent है, e के जगह पर अगर ax दिया हुआ है, e के जगह पर e तो एक एक्सपोनेंट है जिसका एक फिक्स नंबर होता है, e का वैल्यू फिक्स है two point eight nine something something, वो फिक्स है, ये e का वैल्यू चेंज नहीं होता। A का वैल्यू यहां पर a का मतलब है एनी कांस्टेंट, वहां पर a का मतलब क्या होगा, एनी कांस्टेंट। एनी कांस्टेंट का मतलब a के जगह पे फाइव एक्स हो सकता है, ठीक है, वहां पर a के जगह पे और भी कुछ हो सकता है, सेवन एक्स माइनस वन, ये भी हो सकता है, तो कोई भी कांस्टेंट हो सकता है a के केस में। यहां पर e के केस में सिर्फ e होना चाहिए। तो इसका आंसर कितना आ रहा था, वन। बेटा इसका आंसर आएगा लॉग ए। लिखो इस दोनों फॉर्मूला को अच्छे से देखो, पहले ये दोनों याद करो क्योंकि इसके आने वाला दोनों थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। फॉर्मूला, इन चारों फॉर्मूला में सिर्फ एक ही फॉर्मूला है जहां पे लॉग लगेगा, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। इन चारों में सिर्फ एक ही फॉर्मूला है जहां पे लॉग लगेगा। लॉग के बगल में होना चाहिए one plus x divided by x. Log के बगल में क्या होना चाहिए, one plus x divided by x. अगर ये सारा कंडीशन सेटिस्फाई है तब इसका आंसर आप बोलेंगे वन।
ठीक है, ध्यान से देखो, यहाँ पर कांस्टेंट कौन सा है, वन, वन के जगह टू होगा, नहीं लगा पाओगे। यहाँ पे x का कोफिशिएंट जो भी होगा, यहाँ पे x का कोफिशिएंट अगर x है, यहाँ पर बेटा अगर टू एक्स है तो यहाँ भी नीचे में टू एक्स चाहिए होगा, यहाँ भी आपको टू एक्स चाहिए होगा। जो कोफिशिएंट यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ तीनों सेम होना चाहिए, तब इसका वैल्यू वन होता है, अदरवाइज इसका वैल्यू वन नहीं होगा। आपको बनाना पड़ेगा इसका वैल्यू कुछ छेड़छाड़ करके क्वेश्चन में। ठीक है, अब यहाँ पे वन प्लस एक्स दिया हुआ है, यहां पर लिखो वन प्लस एक्स, लॉग नहीं होगा, सिर्फ वन प्लस एक्स रहेगा और इसका पावर होगा वन बाई एक्स। अगर ऐसा हुआ तो इसका आंसर हम लोग बोल देंगे ई। ये वाला बहुत कम यूज करोगे, इसके अलावा ये जो वन टू थ्री है ना, ये वाले एक्सरसाइज में ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला है। एक बार वापस से फॉर्मूला पढ़ो, याद करो, इनके बिना नहीं बना पाएंगे हम लोग। Ten point two, 10.2 question number 1, limit x tends to 0 e minus x divided by x। बोलो आपने जो फॉर्मूला पढ़ा है, फॉर्मूला क्या पढ़ा है हम लोगों ने, एक्सपोनेंट का क्या फॉर्मूला पढ़ा है, वन वाला टू थ्री फोर, कौन सा एक्सपोनेंट का फॉर्मूला है, first number. Limit x tends to zero e का power x minus x divided by x, अगर ऐसा हुआ तो आंसर क्या होता है, वन। यहां पर बेटा x का कोफिशिएंट क्या है, इस फॉर्मूला में x का कोफिशिएंट क्या है, वन। इस क्वेश्चन में x का कोफिशिएंट क्या है, माइनस वन। तो जो यहाँ पे होगा नीचे में भी वही चाहिए होगा, इधर भी वही चाहिए होगा। चलो अगर x का वैल्यू जीरो है तो हम कह सकते हैं माइनस एक्स का भी वैल्यू क्या ही होगा, टेंडिंग टू जीरो रहेगा। यहां पर है e to the power minus x divided by one, नीचे में माइनस वन मल्टीप्लाई कर दो अपने से, नीचे में माइनस वन अपने से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अगर तुमने डिनोमिनेटर में माइनस वन मल्टीप्लाई किया है तो बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहां पर आपने न्यूमरेटर में भी माइनस वन मल्टीप्लाई किया। Limits में हम जानते हैं कि अगर कोई कांस्टेंट आ रहा है लिमिट के अंदर में तो उस कांस्टेंट को कहाँ निकाला जा सकता है, बाहर निकाला जा सकता है। तो ये जो कांस्टेंट है माइनस वन, उसको आप बाहर निकालेंगे। Minus one into limit minus x tends to zero e power x minus x minus one divided by x. अब देखो बेटा इस, इसको कंपेयर करो इससे, क्या सब चीज मैच कर रहा है? यहां पर x का कोफिशिएंट क्या है, वन, नीचे में भी x का कोफिशिएंट क्या है, वन, यहां पे भी x का कोफिशिएंट क्या है, वन। ठीक है, यहां पे भी मैच करो, x का कोफिशिएंट माइनस वन, तो यहां पर भी माइनस वन, तो यहां पर भी सब चीज मैच कर रहा है। तो इस पूरे का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन। तो आंसर में लिखेंगे this is equals to minus one into one, तो फाइनल आंसर क्या आएगा हमारे लिए, माइनस वन। थोड़ा अजीब सा लगा, आसान लगा? ये क्वेश्चन बहुत आसान होता अगर ये जो यहां पर आपको e माइनस एक्स दिया हुआ है इसके जगह पे वन होता। अगर ये क्वेश्चन होता तब तो क्वेश्चन था ही नहीं, तब तो फॉर्मूला ही पूछ दिया आपसे, तो ऐसा तो क्वेश्चन आना नहीं चाहिए। क्या करोगे? फॉर्मूला नंबर वन ही लगेगा। एक्सपोनेंट का कितना फॉर्मूला पढ़ा आपने? बस एक ही पढ़ा है, तो कुछ भी करके वही लगना चाहिए। अब आपको उसको कन्वर्ट करना है उस फॉर्मेट में। नाउ एक बात ध्यान से देखो, e का पावर माइनस एक्स हम लोगों ने नहीं पढ़ा है फॉर्मूला, e का पावर माइनस एक्स हम लोगों ने यहाँ पे फॉर्मूला में नहीं पढ़ा है। एक बात बताइए, e का पावर x को क्या लिख सकते हो आप? वन डिवाइडेड बाई e का पावर x लिख सकते हैं ऐसा। अब यहां पर e के पावर x को एलसीएम ले लेते हैं, तो x टेंड्स टू जीरो, ऊपर में एलसीएम लेंगे तो ये आएगा e का पावर x, e का पावर x इंटू e का पावर x कितना बन जाएगा? E का पावर टू एक्स डिवाइडेड बाई नीचे में x। आपको कन्वर्ट करना है, फॉर्मूला वही है और कोई फॉर्मूला है ही नहीं e को लेकर, तो आपको उसमें बनाना है, कन्वर्ट करना है। चलो ये वाला जो चीज है ये नीचे आएगा डिनोमिनेटर के साथ में, तो रिजल्ट कुछ इस तरीके का बनेगा आपका फाइनल, e का power two x minus x minus one divided by x, और ये जो नीचे आया इसको लिखते हैं यहाँ पे e का पावर x। अब देखो क्या अभी यहाँ पे डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगा पाओगे तुम? क्या यहाँ पे हम लोग x का वैल्यू जीरो को डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट कर पाएंगे? नहीं। क्यों? नीचे में क्या है x, वो पूरा नॉट डिफाइंड बना देगा इसको, जीरो बाई जीरो का केस आ जाएगा, नीचे में जीरो आ जाएगा सॉरी, तो नॉट डिफाइंड होगा, तो अभी कुछ नहीं कर सकते हो। लेकिन एक देखो ध्यान से, ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट में क्या कुछ चेंजेस कर सकते हैं हम लोग इसको फॉर्मूला के हिसाब से बनाने के लिए? कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? यहां पे टू एक्स ला सकते हैं, टू एक्स डिवाइड करेंगे तो ऊपर में टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, और अगर x टेंड्स टू जीरो है, मतलब x टेंड्स टू जीरो का मतलब x इक्वल्स टू जीरो, समझने के लिए समझना, बोलना मत कभी, x अगर जीरो के पास है तो टू एक्स भी जीरो के पास ही रहेगा, ठीक है। तो हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं। देखो इसको क्या लिखेंगे हम लोग, limit two x tends to zero. अब देखो टू एक्स टेंड्स टू जीरो और इसमें कोई फर्क क्यों नहीं होता बेटा, इसको ध्यान से समझना। x एक ऐसा नंबर है जो जीरो के करीब है, एकदम बहुत छोटा सा नंबर है, ठीक है। इसको अगर आप कंपेयर करेंगे x इक्वल्स टू जीरो से, तो अगर x जीरो है तो x में टू एक्स लगाओ, थ्री एक्स लगाओ, कुछ भी x लगा दो, उसका भी वैल्यू क्या आएगा? जीरो ही आएगा। तो पहले समझने के लिए ऐसे समझना, x टेंड्स टू जीरो का इनडायरेक्टली मतलब होता है x, x ऑलमोस्ट जीरो के बराबर है। तो अगर x जीरो के बराबर है तो ट्वाइस ऑफ x भी कितना होगा? जीरो के बराबर। माइनस ऑफ x भी कितना होगा? जीरो के बराबर। तो अगर आपने इसको ऐसा लिखा है तो अदर वे आप ऐसे लिख सकते हैं, two x will also tends to zero, ठीक है, ये हम लोग लिख सकते हैं। चलिए लिमिट को पहले आपने कन्वर्ट कर दिया है, अब आगे आके देखते हैं क्या करेंगे। E का पावर है two x minus one divided by, अपने मन से तुमने यहाँ पर डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया है क्या, टू। तो अगर डिनोमिनेटर में किया तो कहाँ करना पड़ेगा, न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करोगे। यहाँ पे कर दिया टू। एक और यहाँ पे एलिमेंट मौजूद है हमारे पास, वो क्या है, e का पावर x, इसको अलग कर दो उसी के साथ में, इसको अलग कर दिया। नाउ वी नो दैट अगर दो फंक्शन है और दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहा है तो लिमिट में हम लोग उसको अलग कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो इन दोनों को पहले अलग कर देते हैं। Limit two x tends to zero multiplied by, यहां भी अलग कर दो, limit two x tends to zero two by e x. इसका आंसर बताइए क्या होगा, इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर वन आएगा। सब कुछ मैच कर रहा है, जो यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट है वही यहाँ पर भी है, वही यहाँ पर भी है, तो इस पूरे का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन। तो ये आ गया वन मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे कांस्टेंट है बेटा टू, टू को बाहर निकाल दो, लिमिट क्या बचेगा, वन बाई ई का पावर एक्स। अब एक two x tends to zero आपने यहाँ लिखा था, तो बेटा अगर टू एक्स टेंड्स टू जीरो है तो एक्स टेंड्स टू भी जीरो ही होना चाहिए। अगर टू एक्स जीरो है तो एक्स भी जीरो है, एक्स जीरो है तो टू एक्स जीरो है, उल्टा भी बोल सकते हैं। चलो यहाँ पे लगा दो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन। बताओ ई का पावर हो जाएगा zero, anything to the power zero उसका वैल्यू क्या होता है, one. Anything to the power zero उसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो इसको क्या लिखेंगे, टू इंटू वन। तो फाइनल आंसर क्या है हमारे पास, टू। क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट वन तो डायरेक्ट फॉर्मूला ही दे दिया आपको। Limit x tends to zero seven x minus one divided by x. बेटा a to the power x वाला फॉर्मूला एक ही पढ़ा हम लोगों ने, उससे अगर मैच करोगे उसका आंसर लॉग ए आता था, तो इसका आंसर कितना आएगा, लॉग सेवन। तो यहाँ पे फॉर्मूला लिख देना, इसका वैल्यू होता है लॉग ए। तो ये आपको डायरेक्टली फॉर्मूला दे दिया, इतना आसान क्वेश्चन नहीं आएगा, एकदम परेशान मत होना, ऐसे फॉर्मूला लिखने नहीं दे देगा। कौन सा लगना चाहिए, सेकंड वाला? क्यों ऐसा बोल रहे हो, कौन सा वाला, ए का वैल्यू वाला? क्यों बेटा, यहाँ पे थ्री का पावर एक्स दे दिया है तो ए का पावर एक्स होना चाहिए। अब एक, एक बार याद करो कि जो आपने ए टू दी पावर एक्स वाला फॉर्मूला पढ़ा है, वो ये होता है। और अगर ऐसा हुआ तो इसका आंसर क्या आएगा, लॉग ए। देखो यहाँ पे थ्री एक्स माइनस वन तो अवेलेबल है, ठीक है। नीचे में किसी तरीके से एक्स अगर आ जाए, नीचे में किसी तरीके से अगर एक्स आ जाए तो हम लोग आंसर लॉग ए में लिख सकते हैं। तो अब अपने को मेहनत करके नीचे में एक्स को क्रिएट करना है, किसी भी तरीके से लाना पड़ेगा। अब लाने का तरीका क्या है, आप लोगों ने 10.1 में पढ़ा था, अगर स्क्वायर रूट वाला क्वेश्चन आ जाए तो वो चारों मेथड में से कौन सा मेथड यूज करोगे, रैशनलाइजेशन। तो चलो यहाँ रैशनलाइजेशन लगाते हैं, मल्टीप्लाइड बाई रूट टू प्लस एक्स, ठीक है, रैशनलाइजेशन। चलो सॉल्व करो रैशनलाइजेशन को। Limit x tends to zero, three x minus one divided by इसका स्क्वायर, तो टू प्लस एक्स आएगा इधर और यहाँ पे आएगा माइनस टू, ठीक है। A minus b into a plus b, a square minus b square, cancel out होते हुए दिख रहा है बेटा कुछ, माइनस टू और प्लस टू हो गया कैंसिल। एक्स चाहिए था ना हम लोगों को, एक्स आ रहा है अपने पास, चलो limit x tends to zero, यहीं पर अलग अलग कर देते हैं इनको, three x minus one divided by x, ये वाले, ये वाले पार्ट को इसको अलग कर दो, तो यहाँ पे लिखेंगे multiplied by limit x tends to zero. क्यों अलग कर रहे हैं इसको, क्योंकि अपने को पता है यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगा सकते हैं। एक्स के जगह पर जीरो रख दोगे तो root two plus two root two आएगा, तो वो तो आंसर आपको डिफाइंड आंसर देगा, नॉट डिफाइंड तो होगा नहीं, तो आपने उसको अलग कर दिया। चलिए इसका आंसर क्या हो गया, इसका आंसर आ गया लॉग थ्री। यहां पर आप डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगा दोगे तो ये आंसर देगा आपको root two plus root two, तो root two plus root two क्या होगा, two root two multiplied by log three. This is our answer. तो फॉर्मूला नंबर तो वन लगेगा, ये श्योर है, क्योंकि ई का पावर एक्स लग रहा है और तो कोई फॉर्मूला है ही नहीं का पावर एक्स का। Limit x tends to zero e का पावर एक्स, देखो इसको क्या कर रहे हैं, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ई का पावर एक्स माइनस वन को आगे लिखते हैं, माइनस एक्स को यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं। अब हम लोग ये बात जानते हैं ना कि हम लोग इसको तोड़ के अलग अलग कर सकते हैं, इसको तोड़ के अलग अलग किया जा सकता है ना, नीचे में एक्स है इस। अब हम लोग क्या करेंगे, ई का power x minus one divided by x, इसको अलग लिख लो, इसको अलग लिख लो।
सिंपल है, ये काम कर सकते हैं। चलो आगे में लिमिट लगा देते हैं, limit x tends to zero, ये काम किया जा सकता है। अब यहाँ पे माइनस का साइन है, माइनस में लिमिट अलग हो जाता है, तो दोनों को अलग अलग कर देते हैं। Limit x tends to zero e x minus one, ये अलग हो गया। Limit x tends to zero x divided by x, answer क्या आएगा? वन। चलो इस पार्ट का आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा वन। तो यहाँ पे आ गया वन माइनस, यहाँ पे आंसर क्या आएगा? यहाँ तो एक्स है ही नहीं, तो कांस्टेंट ही है सिर्फ, तो आंसर आएगा वन। तो one minus one answer zero. E का बस एक ही फॉर्मूला है, आपको कुछ भी करके इसको उसमें कन्वर्ट करना है। कन्वर्जन करने आ गया बेटा, फिर लिमिट्स बहुत आसान लगेगा। और आप देखोगे एक वीक के बाद जब टेस्ट देने आप आएँगे ना, उस समय लिमिट्स आसान लग रहा होगा। अभी अजीब सा है, पहली बार पढ़ रहे हो, अजीब सा लगता है। उसमें भी नहीं लगा तो बेटा क्या ही कर सकते हैं, फिर तो ऊपर वाला है। फिर से देखो, अब तो और आसान हो गया। इस फॉर्मूला और इस फॉर्मूला को कंपेयर करो। ये क्वेश्चन गलती से जीरो टाइप हो गया था। इस फॉर्मूला और इस, इस फॉर्मूला को कंपेयर करो। सबसे पहला डिफरेंस आपको सामने दिखाई देगा, एक जो भी वेरिएबल है टेंड्स टू कितना होना चाहिए। यहाँ पे वेरिएबल कितना है? वन। तो अगर मेरे को राइट हैंड साइड में जीरो चाहिए, कॉमन सेंस लगाना कैसे चेंज करोगे? अगर वन के जगह पे जीरो चाहिए तो वन को हम कहाँ ले जाएँगे? एलएचएस में लेके जाते हैं। तो अगर ये वन को एलएचएस में लेके जाओगे तो ये कैसा दिखेगा? X minus one tends to zero देखना चाहिए। अब यहाँ पर x minus one आ गया, ऊपर में भी x minus one है, तो आपको डायरेक्ट आइडिया लग गया किसको सब्सटीट्यूट करोगे आप। बात समझ में आया? यहाँ पर अपने को जीरो चाहिए था इस फॉर्मूला के हिसाब से, क्योंकि लॉग का क्वेश्चन है बेटा, लॉग में और कोई फॉर्मूला ही नहीं है हमारे पास। तो अगर आप इस माइनस को इधर लेके जाएँगे तब इधर जीरो आएगा। यहाँ पे आ गया x minus one, वही होगा यहाँ पर भी, वो क्वेश्चन में मैच करता हुआ दिखेगा आपको। ठीक है, तो अब अपने को पता है कि सब्सटीट्यूट क्या करना है। अब आप लिखेंगे put x minus one equals to y, तो x का वैल्यू हो जाएगा y plus one. अब इसको चेक, इसको सब्सटीट्यूट करो, x tends to one, x का वैल्यू कितना आ गया यहाँ पे? Y plus one tends to one. यहाँ पे x minus one है, x minus one के जगह पे लिखेंगे हम लोग y। नीचे में यहाँ पर x है, log x, तो x का वैल्यू कितना आ रहा है यहाँ पे? Y plus one. यहाँ पे y plus one tends to one आ रहा है, तो वन वन कैंसिल होगा दोनों तरफ से, तो इसका वैल्यू बनेगा y tends to zero, y divided by log one plus y। अब इन दोनों को कंपेयर करो, क्या नहीं लग रहा खाली रेसिप्रोकल में एक दूसरे का ही है?
इसको और उसको कंपेयर करोगे तो नहीं लग रहा खाली इस y को नीचे तो ला सकते हैं हम लोग और लिमिट को भी नीचे लाया जा सकता है, तो ये फॉर्मूला उस तरीके से बन जाएगा। कैसे बनेगा देखो, सब चीज को आप रेसिप्रोकल में ले आओ, वन डिवाइडेड बाई लिमिट भी नीचे आएगा तो limit y tends to zero log one plus y divided by ये वाला जो y है, इस y को तुम कहां ला सकते हो, यहां डिनोमिनेटर में लाया जा सकता है। इस y को नीचे लेके आएंगे हम लोग, यहां पे लिखेंगे। कंपेयर करो अब इस फॉर्मूला से डायरेक्टली, इसका वैल्यू क्या होगा, ये फॉर्मूला और इस फॉर्मूला दोनों के हिसाब से वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू क्या होता है, तो इसका डिनोमिनेटर का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो one divided by one, answer is. एक चीज हमेशा याद रखना, चार ही फॉर्मूला पढ़ा है आप लोगों ने, उससे ऊपर कुछ है नहीं। आपको कन्वर्ट करने आना चाहिए कि आप इससे उधर कैसे कन्वर्ट करेंगे, यही सीखना है। फॉर्मूला रटना बहुत आसान है, चार फॉर्मूला है बस, वो रट लेंगे आप। कन्वर्जन नहीं सीखोगे फिर दिक्कत है। और टेंशन मत लो, पहली बार पढ़ रहे हो इसलिए अजीब सा लग रहा है, एक दो बार सॉल्व करोगे आसानी से आ जाएगा। This is x tends to three. अब एक बात बताओ, आपने कोई भी फॉर्मूला पढ़ा है जिसमें x tends to three होना चाहिए? X tends to क्या होना चाहिए? जीरो। तो अगर RHS से मेरे को थ्री को हटाना है, उसको तुम LHS में लेके जाओगे तो कैसा बन जाएगा ये, x minus three tends to zero. तो अपने को पता चल गया सब्सटीट्यूट किसको करना है, x minus three जो यहां पर भी है वो यहां पर भी है, तो आपको डायरेक्ट हिंट मिल गया यहाँ पे कि सब्सटीट्यूट किसको करोगे, तो x minus three को y पुट कर दो, put x minus three equals to y, तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, y प्लस थ्री। चलो लिमिट में पुट करते हैं इसको, x tends to three, y plus three tends to three, this is e का power y plus three divided by y। ठीक है, नॉर्मल सब्सटीट्यूशन जो जो करना था हम लोगों ने किया। यहां पर प्लस थ्री, यहां पे भी प्लस थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री और थ्री कैंसिल होगा, तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, y टेंड्स टू जीरो। ऊपर में आते हैं, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है e का पावर y प्लस थ्री, क्या हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, e का power y मल्टीप्लाइड बाई e का पावर थ्री। इंडाइसेस पढ़ा हम लोगों ने, तो यहाँ पे पावर प्लस हो रहे तो उनको अलग अलग करके मल्टीप्लीकेशन में लिखा जा सकता है, लिख दिए डिवाइडेड बाई y। कुछ कॉमन ले सकते हो ऊपर में, ई को कि ई का पावर थ्री को ले सकते हैं? बेटा ई का वैल्यू होता है टू पॉइंट एट नाइन, ई का पावर थ्री कांस्टेंट है यहाँ पे, उसको कॉमन ले सकते हैं, ऊपर में ले लेते हैं ई का पावर थ्री को common. Limit y tends to zero, e का पावर थ्री आ गया कॉमन में, तो बताओ यहाँ पे क्या बचेगा? ई का पावर y, यहाँ पे क्या बचेगा? आ गया ई का पावर थ्री इज अ कांस्टेंट, इसको बाहर निकाल सकते हैं, आ गया फॉर्म। अब इस पूरे का वैल्यू क्या होगा? यहाँ पे क्या करना है, लॉग वन प्लस एक्स दिया हुआ है, इसमें किसी तरीके से नीचे में हमारे पास अगर एक्स आ जाए तो फिर आंसर सॉल्व हो जाएगा बहुत आसानी से। सेकेंड थिंग वी नो कि ऊपर में स्क्वायर रूट का केस है तो हम लोग रैशनलाइजेशन ही लगाएंगे, रैशनलाइज करते ही इसका आंसर आ जाएगा। चलो रैशनलाइज कर लो जल्दी से। वन प्लस एक्स प्लस वन, ऊपर में one plus x minus one divided by, cancel out होगा कुछ, यहाँ पे प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे एक्स बचा, एक्स को नीचे लाया जा सकता है, ठीक है। अब लिमिट इन दोनों को अलग अलग कर दो, ये अलग होगा, ये अलग कर देते हैं, और इसको नीचे में ले आना। Limit x tends to zero log one plus x, ये वाला जो एक्स है इसको नीचे में डिनोमिनेटर में लाके हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर वाले एक्स को नीचे ले आएंगे, इसको आपने अलग कर दिया है, limit x tends to zero, तो बेटा इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इस वाले का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन, तो यहाँ पे आ गया वन बाई वन मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन लगा दो, रूट वन प्लस जीरो, तो ये क्या होगा, रूट वन प्लस, अच्छा रूट वन का वैल्यू तो वन ही आता है ना, रूट वन का वैल्यू आएगा वन प्लस वन, तो फाइनल आंसर क्या आ गया, वन बाई टू। ठीक है, हम लोगों ने एक पढ़ा था फॉर्मूला नंबर फोर, कहीं पे यूज कर पाए? उसके क्वेश्चंस आपकी किताब में है ही नहीं।